संकट गटय मिल्टे सपीरा में आप सभी दर्सकों का स्वागत है दर्सकों आज हम बात करेंगे मकर राशी वाले जात्कों की मकर राशी वाले जात्कों का कैसा रहने वाला है 2023 साथ ही बताओंगा आपको कुछ अचू और साधरन से उपाए जो आपके जीवन में बदला ला सकते हैं सपलता की सीड़ी आपको प्रदा कर सकते हैं मकर राशी के स्वामी सनीदेव हैं जो नियाय के देखता हैं और इनको पाप ग्रह माना जाता है मकर राशी के व्यक्ति काफी भेनत समर्पित और अनुसासन सील होते हैं ये काफी अच्छे कार्य को सल माने जाते हैं क्योंकि हर चीज को मैनेज करना इनको आता है यहाँ बेहद महत्व कांची होते हैं और किसी गती विदी को चुनते हैं उस छेत्र में कड़ी महनत से सीज तक पहुँचते हैं यहाँ वक्त के काफी पावन होते हैं और जिम्मेदार लोगों में इनका नाम सुमार होता है कार्चेत्र हो या परिवार हर किसी की जिम्मेदारी को अच्छे से जानते हैं 2023 में मकर रासी वाले जात्कों को क्या उपाय करने चाहिए इन उपायों को करने के बाद में अपने जीवन को सफल बना सकते हैं मकर रासी के जात्कों के रासी स्वामी सनी देव हैं ऐसे में आपको सनी से जुड़े उपाय आपको लाब पहुचा सकते हैं सनी वार के दिन किसी सनी मंद्र में जाकर सरसों के तेल का दीपक जलाएं सनी वार के दिन पीपल की जड़ में मिट्टी का दीपक जलाएं पीपल की साथ प्रक्रम्मा करें और कच्चा सूथ साथ बार बानें आपकी कुंडली में सनी की ढहिया या साथ सती चल रही है तो अगर आप यह उपाय करेंगे आपको विशेश लाब होगा जैसरी बालादी जापकी करेंगे तो बालादी और करेंगめ टी नवी होगा कमारे और अभी उन्यक्वास